पसीने की सियाही से जो लिखते हैं अपने इरादों को, पसीने की सियाही से जो लिखते हैं अपने इरादों को, उनके मुकद्दर के पन्ने कभी कोरे नहीं हुआ करते। मेहनत, अक्सर हम ये बात सुनते हैं, अक्सर इसका जिक्र आता है, hard work is the key to success, मेहनत करो बड़े बनो। पर एक और टर्म आई, स्मार्ट वर्क। लोग, काफी लोग ऐसा कहने लगे, smart work is the key to success. आज मैं चाहूंगी इस वीडियो के बाद आप खुद अपने लिए तय करें आपको क्या चुनना है, स्मार्ट वर्क या hard work. Once upon a time there were three pigs. वो जब थोड़े बड़े हुए तो उनकी माँ ने उनसे कहा कि अब तुम जीवन व्यतीत करने के लिए खुद से, खुद के पैरों पर अब तैयार हो। तो वो घर से चल पड़े। तो तीनों ने निकलने के बाद सबसे पहले एक निर्णय लिया कि हम अपने लिए एक घर बनाएंगे। तो जो सबसे पहला पिग था उसने सोचा कि ज़्यादा मेहनत करके क्या करना है। उसने कहा जल्दी से एक घर बना लेता हूँ, रहना ही तो है। तो उसने स्ट्रॉज के साथ अपना घर बनाया। दूसरे पिग ने सोचा रहना तो है पर क्यों ना थोड़ा अच्छे से रहें, तो थोड़ी मेहनत करता हूँ। तो उसने स्टिक्स के साथ अपना घर बनाया। तीसरे ने सोचा पूरी मेहनत और ईमानदारी के साथ अपना घर बनाता हूं क्योंकि ये मेरा आशियाना है। उसने स्टोन्स एंड ब्रिक्स के साथ अपना घर बनाया। कुछ अरसे बाद, कुछ वक्त बीतने के बाद वहां एक वॉल्फ आया और उसकी नजर उन तीनों घरों पर पड़ी। वॉल्फ ने हाथ पैर मारे जोर से। अब जो स्ट्रॉज एंड स्टिक वाला घर था तहस नहस, लेकिन उसकी लाख कोशिश के बावजूद भी वो स्टोन एंड ब्रिक से बना घर नहीं तोड़ पाया। The moral of the story is hard work always pays off. And I will say there is no shortcut to hard work. Always see the bigger picture. बड़ा सोचें, दूर का सोचें, ना कि सिर्फ उस वक्त का। आप जब भी किसी चीज पर दिल से, शिद्दत के साथ मेहनत लगाते हैं, उसका रिजल्ट आज या कल के लिए नहीं, बरसों के लिए आता है। कोई जल्दी से, आसानी से आपको छू नहीं सकता। जैसा हम जानते हैं हमारी स्टोरी में हुआ, जो आसानी से शॉर्टकट के साथ घर बनाए गए थे वो टूट गए, और जो मेहनत वाला घर था वो वहीं खड़ा है, वो हिल भी नहीं पाया, एक ईंट भी नहीं हिलाई उसकी।
ये आप पर है, आप अपने लिए क्या चुनते हैं। सबको उतना ही वक्त मिला है, परिस्थितियां कहीं ना कहीं सबकी सेम है, सबकी जिंदगी में कोई ना कोई मुश्किल है। यह हम पर है, हम उससे डील कैसे करते हैं। स्मार्ट वर्क मैं पूरा डिनाई नहीं करूंगी, yes it is also important, but hard work की कीमत पर नहीं, हार्ड वर्क की कीमत पर कभी भी नहीं। जैसे कि मैं यहाँ स्टोरी पर फटाफट से एक सेकंड, एक मिनट के लिए वापस जाती हूँ एंड आई विल से कि उसने हार्ड वर्क किया तीसरे पिग ने, उसका घर वो तोड़ नहीं पाया। अब वो आराम से लेटेगा, चाय पिएगा, बैठेगा, उसके पास वक्त है। अब उसे हर रोज फिर से भागने की जरूरत नहीं है, अब वो थोड़ा सा खुद को आराम दे सकता है, स्मार्ट वर्क कर, कर सकता है। लेकिन अब जो पहले पिग थे, क्योंकि उन्होंने पहले हार्ड वर्क नहीं किया, शुरू में ही कट शॉट मारा, घर टूट गया और उन्हें फिर से जीरो से स्टार्ट करना होगा। वक्त रहते मेहनत करिए, नहीं तो आपको जिंदगी भर जीरो से बार बार हर बार स्टार्ट करना होगा और आप यही कहते रह जाएंगे, इसे क्या फर्क पड़ता है आंधी तूफान का, इसका घर तो पत्थर से बना है और हमारा घर तो टूटेगा ही। लेकिन बहुत बार हम अपनी जिम्मेवारी को भूल जाते हैं। अपनी जिम्मेवारी अपने प्रति निभाएं। I wish you all the very best for your life and for your exams. Take the hold of your life. Do your hard work. अच्छे से। Bye bye guys and stay blessed.